स्वामा सॉलीशन चैप्टर 31 केपसिटर्स क्वेशन नमर 38 एच केपसिटर इन फिगर है दा केपसिटर्स ओफ 10 माइक्रो कुलम् दा यह में फोर बेटरी इस हंडिट वोल्ट फाइंड एनरजी स्टोर्ड इन इच फोर केपसिटर्स केतना बोल्ट है और एच केपसिटर्स सी है को अपन कितना बोला 10 מF यह सब होगा और यहां पर क्यों भाइट यहां क्यूब आइक टूब आइक तो यह क्यूबर यह क्यूब आइच आइज निकलता है तो यहां 2 होगा इसको अपन Q by 2 लिख देता है यह भी अपने Q by 2 होगा और यहां पर उफस Q होगा और यहां Q होगा तो चार्ज का distribution आजाएगा तो अपने energy निकाल देता है क्योंकि energy का formula था half CV square और V को अपन Q by C लिख दे तो half Q square by C यह इस formula से अपन energy stored निकाल देंगे ओके तो सबसे पहले क्यों निकालते हैं क्यों निकालने के लिए सबसे पहले अपने को इसको equivalent find करना पड़ेगा तो यह दोनों जो capacitor है वो parallel connected है और parallel का equivalent क्या होता है equivalent is equal to C1 plus C2 होता है parallel में तो देखो यह C है यह C है तो कितना जागा 2C हो जाएगा ठीक है तो यह जो BC आ रहा है BC का equivalent कितना होगा 2C यह इसका diagram क्या बनेगा एक C यह कौन सा A वाला और यह BC वाला कितना 2C C और यह वापस C और यह अपनी battery हो ओके तो यह तीनों क्या है वापस किसा connected है यह तीनों connected है spell series में तो इनका equivalent क्या होगा 1 1 by C equivalent is equal to 1 by C plus 1 by 2C plus 1 by C यानि यह 1 by 2C is equal to आएगा 2 plus 1 plus 2 यानि की C equivalent is equal to आएगा 2C by sorry सही है 2C by 5 सही है ओके यह equivalent आगिया तो अपने पास यह equivalent डागराम बना वो यह बना एक है अपने पास यह पास क्या पता है 2C by 5 upon यह अपना बेटरी है तो यहां से charge कितना है वो निकाल देता है Q is equal to C into V होता है ओके तो C कितना है C equivalent 2C by 5 into V कितना है यह यह लिग जाता है यह अपना formula आ रहा है तो अपने पास charge आजाएगा देखो 2 by 5 C कितना है 10 micro यह यह 10 के बादर माइनस 6 और V कितना है वी है अपने पास 100 यह यह आजाएगा देखो फाइव फॉर फॉर हंड्रेड माइक्रो कुलम यह चार्ज फ्लो होगा तो यहां 400 है तो यहां केतना होगा 200 यहां 200 यहां वापस 400 400 200 200 400 सभी का charge आगे अपने पास माइक्रो कुलम में है माइक्रो कुलम ठीक है तो अब charge आगे है तो अपने energy निकाल देता है energy e1 is equal to half formula q square by C होगा e1 मतलब मैं एक आम करता हूँ a का energy निकालता हूँ तो a के अंदर c और q same है तो energy of a is equal to energy of d होगा तो a के energy और d के energy same होगा कितनी half 1 by 2 q square by c तो यह आएगा 1 by 2 q square यहनी 400 का square यह आएगा 16 000 into 10 की पावर minus 6 का square 10 की पावर minus 12 और c कितना है c है अपना 10 into 10 की पावर minus 6 यहनी यह आएगा 8 millijoule कितना है तो energy stored in a and d कितना होगा 8 millijoule ठीक है और ऐसा ही अपना energy stored in b निकाल सकते है जो की किस के होगा energy stored in c के होगा और कितना होगा half q square by c अब यहाँ पर q कितना है 200 micro coulum तो यह 1 by 2 200 का होगा 40000 into 10 की पावर minus 12 और यह 10 into 10 की पावर minus 6 तो इसको solve करेंगे तो कितना है गई है कुछ देखो यह आजाएगा 2 तो 10 की पावर 6 10 की पावर minus 6 और 4 गया तो 3 तो 2 यह आजाएगा 2 millijoule सही एगा चेक कर लेते हैं question number 38 38 2 millijoule कितना जाएगा 2 millijoule question number 33